नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। मोकामा उपचुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ धीरे धीरे तैयारियाँ कर रही है, भले ही वो कहे या ना कहे, लेकिन किसे वहाँ पर खड़ा किया जाएगा वो सारा सेटिंग हो चुका है। अभी आपको मैं बता दूँ कि मुकेश सहनी जिन्होंने ऐलान किया है कि मोकामा उपचुनाव में वो भी वहाँ पर शिरकत करेंगे, उनके भी लोग वहाँ पे खड़ा होंगे। लेकिन अनंत सिंह की वाइफ, जिनका कहा जा रहा है कि RJD से टिकट उन्हीं को मिलेगा, तो अब RJD से टिकट उनको मिलेगा और मुकेश सहनी भी वहाँ पर शिरकत करने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ तो टक्कर देंगे ही देंगे। आज हमारे साथ बात करने के लिए एजाज़ अहमद जी हैं, जो कि RJD प्रवक्ता हैं, हम उन्हीं से बात करते हैं। मुकेश सहनी ने खुलेआम तौर पे ऐलान कर दिया है कि अब मोकामा उपचुनाव में वो शिरकत करने वाले हैं।
लोकतंत्र में सभी पार्टियों को चुनाव लड़ने का अधिकार है और उसको कोई रोका भी नहीं जा सकता है। कौन क्या करता है नहीं करता है उससे हमको मतलब नहीं है। मतलब यह है कि हमारी पार्टी, चूँकि हमारा सीटिंग सीट रहा है, हमारा आधार रहा है, हमारे लोग हैं, इसलिए हमारा उम्मीदवार वहाँ पर होगा और सही वक्त पे पार्टी नेतृत्व के द्वारा उम्मीदवार के नाम की भी घोषणा कर दी जाएगी।
लेकिन मोकामा तो टाल क्षेत्र है, तो वहाँ पे कहा जा रहा है कि मल्लाह लोग ज़्यादा हैं, वोट वो तो काटेंगे ही काटेंगे।
देखिए, कौन क्या होगा नहीं होगा इफ़ बट में हम लोग नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन इतना पता है सभी लोगों को कि राष्ट्रीय जनता दल ए टू जेड यानी सभी वर्ग, सभी जाति, सभी समूहों का नेतृत्व करता है और सभी वर्गों को अगर किसी ने मान सम्मान और अधिकार दिया है तो उस दल का नाम है राष्ट्रीय जनता दल। और हमारे नेता श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जिस तरह से नौजवानों के रोज़गार के सवाल पर, जिस तरह से बिहार में बढ़ती महंगाई, भ्रष्टाचार, लॉ एंड ऑर्डर के सवाल पर सड़क से लेकर सदन तक सरकार को घेरने का काम किया है, उससे जनता के बीच में उनके नेतृत्व का विश्वास बहुत ही मजबूती के साथ बढ़ा है। और आपने देखा होगा कि पिछले उपचुनाव जो बोचहा का चुनाव हुआ, उसमें राष्ट्रीय जनता दल सभी वर्गों, सभी समूहों का वोट लेकर के वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी को हरा करके पूरे देश में बिहार से एक संदेश देने का काम किया है कि राष्ट्रीय जनता दल ही सही मायने में सभी वर्गों और सभी समूहों का नेतृत्व करता है।
एजाज़ अहमद जी, जो उपचुनाव की बात कर रहे हैं बोचहा में, तो वहाँ पर भी मुकेश सहनी खड़ा हुए थे और बीजेपी का वोट उन्होंने काटा था।
देखिए, कौन किसका वोट काटता है नहीं काटता उससे मतलब नहीं है। मतलब यह है कि हमारे साथ किन किन वर्गों का, किन किन समूहों का आधार है। और आपने देखा होगा कि सभी वर्ग, सभी जाति, सभी समूह और ए टू जेड का जो हम लोग बात किया करते थे, उन सभी लोगों ने का काम किया, जिस कारण वहाँ पर सबसे अधिक मत से हम चुनाव में जीतने का काम किया और बताने का काम किए कि राष्ट्रीय जनता दल तेजस्वी प्रसाद यादव के नेतृत्व में निरंतर मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है।
मतलब मैं आपका कहने का मतलब है कि मुकेश सहनी आपके पूरे बराबरी में कहीं पर भी नहीं है।
देखिए, कौन क्या है नहीं है उससे मतलब नहीं है, मतलब यह है कि जो चुनाव होता है उसमें देखा जाता है कि आपका प्रतिद्वंदी किस तरह से लड़ने का काम कर रहा है। और हम तो सिर्फ इतना ही मानते हैं कि हम जो वहाँ पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं वहाँ पर एक बड़े मार्जिन के साथ हमारा चुनाव विक्ट्री होगा, चूँकि हमारे साथ सभी लोगों का समर्थन है, सभी वर्गों का समर्थन है।
तो वहाँ से तो नीलम देवी ही खड़ी होने वाली है ना।
ये तो हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व फैसला करेंगे कि कौन हमारा उम्मीदवार होगा और चुनाव की तिथि की घोषणा के बाद ही राष्ट्रीय नेतृत्व के द्वारा।
अनंत सिंह का वोट वहाँ पर ज़्यादा है और उनकी वाइफ है वो।
देखिए, अनंत सिंह जी हमारे विधायक रहे हैं और हमारे पार्टी के द्वारा सारे दृष्टि को रख करके ही फैसला लिया जाएगा।
आप लोग भी जानते हैं कि उनका खिलाफ जाने वाला कोई नहीं है वहाँ पे, उनके वोट को काटने वाला कोई नहीं है।
देखिए, खिलाफ का मामला नहीं है, मामला है कि पार्टी नेतृत्व को विश्वास और पार्टी नेतृत्व किस तरह से उम्मीदवार की घोषणा करता है उससे सभी कार्यकर्ता सभी नेता से विचार उपरांत ही फैसला होता है।
कब तक यह घोषणा होगी,
जब चुनाव की घोषणा हो जाएगी उसके बाद चुनाव के उम्मीदवार का भी घोषणा हो जाएगा।
यानी कि अभी तक कुछ पता नहीं है।
अभी तो चुनाव के चुनाव के संबंध में सीट वैकेंट का ही अधिसूचना चुनाव आयोग के द्वारा घोषित नहीं किया गया है, तो चुनाव की घोषणा की बात कहाँ आती है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो आप सुन रहे हैं कि जो मुकेश सहनी दावा कर रहे हैं कि वहाँ पर वो खड़ा होंगे मोकामा में, RJD से एजाज अहमद जी हमारे साथ जुड़े हुए थे। ये कह रहे हैं कि वहाँ पर हर वर्ग के लोग का वोट जो है ये RJD को ही प्राप्त होगा, क्योंकि तेजस्वी यादव जिस तरह से काम कर रहे हैं लोग उन्हें ही पसंद कर रहे हैं और जीत तो RJD की ही तय है। अब देखना यह होगा कि मुकेश सहनी वहाँ पर खड़ा होते हैं और कितने वोट अपने पक्ष में कर पाते हैं और किसका वोट वो काटते हैं। चलिए फिलहाल के लिए बने रहें Live Bihar के साथ।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।